हेलो दोस्तों कैसे आप लोग मैं उमीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे मस्त होंगे दोस्तों आज की इस वीडियो में यह जानने वाले हैं कि हाल फिलाल में आर आर बी एंटी पीशी गेट लेबल की जो पोस्ट आई हुई है उसका हम आधार फिल का सपना होता है कि हम रेलवे में नोकरी पाएं और एक सरकारी जॉब करें दोस्तों आर आर बी जो ग्रिजवेट लेबल की पोस्ट है हम आज कि उसमें हम जानेंगे आज कि इस वीडियो में यह जानेंगे कि आर आर बी की जो ग्रिजवेट लेबल की पोस्ट है जो आधार आधार ब्रिफिकेशन का आया हुआ है कि आप आधार ब्रिफेकेशन करने के बाद ही, आप फॉर्म फिल कर पायेंगे तो इतयु पे किस तरह से करते हैं कितना up ऐया हुआ है OA datos ऐसका क्या कि बेच से लेंगा कि इतना लेकर हम फॉर्म फिल कर सकते हैं वह आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, तो दोस्तों सबसे पहले आप यहां पर Chrome ब्राउजर में आईएगा, और Chrome ब्राउजर में आने के बाद Simple सा यहां पर, Chrome ब्राउजर में आने के बाद यहां पर आपको सर्च करना होगा RRB NTPC, यहां पर हम सर्च कर लेते हैं, RRB NTPC, यहां पर हम लिके सर्च कर लेते हैं और जैसे ही आप यहां पर सर्च किजिएगा, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस कुल के सामने आएगा और यहां पर देख सकते हैं, RRB NTPC, यहां पर सिंपल सा यहां पर गिलिक करनेंगे और जैसे ही आप यहां पर गिलिक किजिएगा, RRB के जितने भी नुटिफेसन हैं, वो आपके सामने कुल के सामने इस तरह से आजाएगा आप यहां पर देख सकते हैं, थोड़ा सा जूम करने के बाद, RRB NTPC, दुआदर 24 एक्जाम समरी, यहां पर देख रहा है आप एक्जाम समरी का नाम यहां पर दिया हुआ है, नेम आफ दो ऑस्गर नेजेशन अन, रेलबे रजिलेशन बोर्ड यानी की RRB आप यहां पर जॉब रूल देख सकते हैं, यहां पर जॉब गेजुवेट पोस्ट पर आया है, जो लड़के गेजुवेशन फाइनल कर चुके हैं, उनके लिए यह जॉब है और दुवेशन पास पर भी यह जॉब आने वाला है, जैसे यह नुटिफिकेशन आएगा, हम आपको वीडियो बना के बता देंगे, कि उसमें किस तरह से फ्रॉम ऑल्लाइन करना है, किस तरह से अधार विटिफिकेशन करना है, सारी वीडियो आपको इस चैनल पर मिलेगा तो अगर आभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किए हैं, तो जैसे जागा सस्क्राइब कर लीजिएगा, और बेल आइकन को अल पर प्रेस कर लीजिए, तो दुस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, जो जॉब रूल है, वो गेजुएट पोस्ट पर है, चीप्स, केमिरिकल कॉम, टीकट, सुपरवाईजर, स्टेशन मास्टर, गोर्स ट्रेंड मास्टर, ज्वाइनर, एकाउंटमेंट, स्टेशन कॉम, टाइप सीनियर, कलरक अप टाइप, यहाँ पर बहुत परकार का, गेजुएट लेबल की पोस्ट पर जो आया हुआ है, पोस्ट यहाँ पर बह 8,013, यहाँ आठ 113 लेबल की पोस्ट है, जो अंटर गेजुएट लेबल की पोस्ट है, यानि जो गेजुएशन नहीं किये हुए हैं, उनका 34,045, जो उनका आभी नहीं आया हुआ है, और हाल फिलाल में ही आने वाला है, अक्टूबर में आने वाला है, तो यहाँ पर टो पता करते हैं, तो डेट है 14 सितंबर से लेकर 13 अक्टूबर तक, यानि एक्सपार हो जाएगा, यानि फर्म भरने का समय है, 14 सितंबर से लेकर 14 अक्टूबर के बीच में ही आप यह फिल कर सकते हैं, और अंजा ग्रेजुएट जो लेबल है, यानि जो लड़के 12 पास हैं, यानि 20 अक्टूबर तक ही फिल कर सकते हैं, और कुल्फेकेशन और अर्रवी एंटीपीसी, हम कुल्फेकेशन की अगर बात करें, तो 12 प्लस टू स्टेज एनी गेजुएट, एनी जो लड़के 12 पास कर लिये हैं, या तेन्थ पास भी है, उनको भी ये अर्रवी फिल करना ह यहाँ पर खुद आप दीख सकते हैं, और दोस्तो एज लिमिट की बात करें हम, तो एज लिमिट है 18 से लेकर 32 परस और 18 से लेकर 36 परस, यानि आपका एज अगर 18 से लेकर 36 के बीच में हैं, तो आप यह फिल कर सकते हैं, दोस्तो सेलेक्शन फोर आर्रवी एंटीपीसी, सी और इसकेल टेस्ट यानि माइंड टेस्ट और डोकुमेंट फ्रिपकेशन और मेडिकल टेस्ट भी होगा, और दोस्तो यहाँ पर फिल करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर दिख रहा है, एस्टीपी आरार्रवी के साइट पर आपको यहाँ पर जाना हो, जो नीचे पर इंटर करने के बाद आपके पास अगर कोई, देख लिजिए यहाँ पर आरार्रवी के ओरिजिनल वेब साइट पर हम आ गये हैं, और यहाँ पर हम डेक्साप मोड में इसको अन कर लेते हैं, अन करने के बाद सिंपल छा, दोस्तो यहाँ पर आपके पास कोई एकाउंट बना होगा, जैसे कि यहाँ पर आपके पास कोई एकाउंट बना होगा, तो उस एकाउंट से इमेल एडरेस इंटर करने के बाद और पास्पोर्ट और केप्सर कोड भरने के बाद आप यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं, नहीं तो अगर किस तरह से साइन अप करना हैं, वो भ यहाँ पर क्लिक किजिएगा, आपके सामने कुछ इतरह से इंटरफेस कुल के सामने आएगा, और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, अपलाई, अपलाई पर क्लिक करें, अगर आपके पास एक एकाउंट बना हुआ है, पहले सी एकाउंट बना हुआ है तो आप यहाँ पर already have an account पर click किजिएगा और आपके पास account नहीं बना हुआ है तो create on account पर click किजिएगा जैसे मेरे पास अगर आपके पास account नहीं बना हुआ है तो हम यहाँ पर simple से बना के आपको बता देते हैं आप यहां पर क्लिक किजिए और क्लिक करने के बाद यहां पर क्लिक करने के बाद यहां पर क्लिक कर लेजिए जैसे ही यहां पर देख रहा है कौंट्री औफ निशनल्टी आपकी इस कौंट्रिक से बिलोंग करते हैं आपको उस कौंट्री का नाम यहां पर इंटर करना होगा जैसे आप यहां पर इंडिया से बिलोंग करते हैं और आपका जो भी फूल नेम है आप यहां पर फूल नेम इंटर कर लिजिएगा और नाम आपका क्या यह तो आप भी जानते हैं आप आसानी से अपना नाम भर सकते हैं मैं यहां पर आपको यह बता हुआ कहां कहां क्या इंटर करना है आप वहां सिंपल से यहां पर इंटर कर लिजिएगा यहां पर अपना फूल नेम भर लिजिएगा और रिटाइप फूल लेम यानि फीच अपना नाम यहां पर टाइप करना है और यहां पर दे रहा है है और किया अपना नाम आगे चलके बदलना चाहते हैं अगर बदलना चाहते हैं तो yes पे किलिक जिएगा और बदलना नहीं चाहते हैं imagen किलिक कि आपका जो भी डा झालिएगा ज JULसेंद की यो मार्क शिब फे और यहां पर टी प्रशानी होगा और रेलबे ग्रूप टी जो गेजवेट लेबल की पोस्ट आई हूँ है वह आपको रिक्वार्मेंट नहीं करेगा तो आप यहां पर वही डेट आप डाली है जो कलास देंद की माक्षिट में उपलब्द है तो यहां पर फिट से आपको डेट आप डेट आ रिट आप देएम इंटर किजिएगा और यांप रिटाइब फादर जैम मॉधर जैंब भी है और अधार के सब करने के लिए में मुद्ध आप यहां रहा है जोस्तों अगर आपके पास अधार कार है तो आप अधार कार्ट से भी वरिएटेशन कर सकते हैं और आपके पास पर आपके पास है तो आप आधार कार्ड से इंटर करने के बाद यहां पर युजिंग वेरिफाइव यूजिंग युजि अपर वेरिफाइव करने के नहीं है वो पैंकर से भी यहांपर अपर इंडर कर सकता है और आप यहां पर आपना email address दो हुगा यहांपको स्लइक के mark sheet behoda करने के लिए जुप करने के लिए आपको email address जालना होगा और email address की तरह से बनाना है मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा तब तक लिए वीडियो को दिखिये जैसे यहां पर वहां पर पर उठा के यहां पर इंटर कॉल लीजिये कर यहां पर इंटर कर के यहां पर इंटर फ्रील कर दिजिएगा और फिर वहां पर आप pospaPa contenaka आप यहां पर अपने आउन साथ कोई भी पासपोर्ट इंटर कर सकते हैं और यहां पर डालके यहां पर केप्सर फिल कर देजिएगा आप जैसे इतना सारा काम किजिएगा आपका आधार विरिफेकेशन हो जायेगा और किस तरह से फिल करना है वह आगे वीडियो में बताऊं और जितने भी लोग और जो गिर्जवेट जो ट्वेल्थ पास है उनके लिए भी यह पोस्ट है वह भी अपना अधार विकेशन कर सकते हैं और जब यह फॉर्म फिल करने के लिए आएगा नुडिफेकेश है आप वहां से फॉर्म फिल करने में आपको जरा भी कोई दिकत नहीं होगा तो फॉर्म फिल्म करने इतना करने के बाद आपको समझेए कि लेल्बे की जो पोस्ट आया हुआ है वह उसके लिए आप उपलब एस्विलेटी हो गया है यह आप आधा उमिदवार हो गया है सिर्फ आपको फॉर्म आएगा और फॉर्म उसको फिल करना होगा अब फॉर्म फिर करने के बाद आपको एक्जाम देना होगा जो एक्जाम में सिविल्टी वं सिथेेग्जाम होगा व मॉल्म को अच्छा लगा हूग तो चैनल को सस्क्राइब कर के वीडियो को लाइक कि Hadar कि मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिंत